हेलो फ्रेंड्स, एक बार फिर से मैं शिवानाथ चौबे आपका M.S.Coaching Institute में स्वागत करता हूं। दोस्तों, पिछले वीडियो में हम लोगों ने पढ़ा था कि अगर हमें n number of electrons दिया हो तो उस कंडीशंस में वो कितना coulomb का charge कैरी करता है, ये आपको कैसे निकालना है वो मैंने बताया था, Q is equal to N into E। ठीक है, अब यहाँ पर क्वेश्चन उल्टा हो चुका है। अगर मान लीजिए आपको charge दिया हो कि इतने coulomb का charge है, जो भी वैल्यू दिया है, और आपसे पूछे कि मुझे बताइए कि उसमें टोटल number of electrons कितने होंगे, तो उसे कैसे calculate करेंगे। एक बार फिर से मेरे क्वेश्चन को समझिए। पिछले वीडियो में आपको n number of electron दिया, जैसे 5 इलेक्ट्रॉन, 6 इलेक्ट्रॉन, 10 इलेक्ट्रॉन दिया, और आपसे पूछे कि ये electrons टोटल कितने charge कैरी कर रहे हैं, तो उसके लिए मैंने प्रीवियस वीडियो में बताया था कैसे कैलकुलेशन करते हैं। फॉर्मूला यही रहेगा, Q is equal to N into E। यहां पर आपसे पूछ रहा है कि अगर मान लीजिए कोई बॉडी कुछ भी coulomb में charge आपको दिया हुआ कि इतने coulomb का charge वो कैरी किया हुआ है, और आपसे पूछे कि मुझे बताइए कि वो टोटल number of electrons कितना कैरी कर रहा है इस समय, तो उसे कैसे calculate करेंगे, उसके लिए आज मैंने आपको ये टॉपिक सेलेक्ट किया हुआ है। बड़े आराम से ये चीज आपको समझ में आएगा और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट भी है समझना। क्वेश्चन है calculate the number of electron constituting 1 coulomb of charge. एक coulomb का कोई charge कितना number of electrons कैरी करता है। इसी तरह से दूसरा सवाल इसी को दूसरे तरीके से भी पूछा जा सकता है। If the charge on one electron, अगर एक इलेक्ट्रॉन पे 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन coulomb का charge होता है, then how many electron should be present in 1 coulomb charge. अगर 1 coulomb का charge हो तो उसमें number of electrons टोटल कितने होंगे, इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा। आइए बहुत ही सिंपल तरीके से इसे समझते हैं और मैं वन बाय वन सब चीज बताऊंगा आपको। आपके पास फॉर्मूला है Q is equal to N into E। N मतलब number of electrons, N मतलब क्या है, number of electrons, और E एक इलेक्ट्रॉन पर कितना charge होता है, that is 1.6 into ten के पावर माइनस नाइनटीन coulomb का charge होता है। आपसे यहाँ पर क्वेश्चन में क्या पूछ रहा है, number of electrons पूछ रहा है। आप मुझे बताइए Q is equal to N into E होता है, तो मुझे number of electrons निकालना है तो लेफ्ट साइड ले जाना होगा इक्वल टू के, तो एन इज इक्वल टू क्या लिखोगे, Q by E, यही आप लिखोगे। अब आप N is equal to charge Q by E, ठीक है, कितने coulomb का charge आपको निकालना है, 1 coulomb का charge है, तो 1 coulomb का charge है और number of electrons में आपको बताना है। एक इलेक्ट्रॉन कितने coulomb का charge रखता है, तो यहां पर ई की जगह पर मैंने क्या बोला, आप लिख दीजिए 1.6 इंटू टेन के पावर माइनस नाइनटीन, नाइनटीन कूलम्स। ठीक है दोस्तों, अब देखिए सिंपल सा आप करेंगे तो आपको आएगा 6.25 point two five into ten के पावर 18 इलेक्ट्रॉन। बट कई स्टूडेंट्स को बेसिक मैथ में प्रॉब्लम होता है, वो ये नहीं समझ पाते हैं कि इसे कैसे calculate किया गया है। तो मैं इसे वन बाय वन पूरी तरह से क्लियर आपको करूंगा, आप ध्यान से बस वीडियो को देखते रहिए। एन इज इक्वल टू, देखिए one divided by one point six है। पहला चीज इसको ऊपर ले जाएंगे, टेन के पावर माइनस नाइनटीन है तो ऊपर जाएगा तो क्या होगा, साइन चेंज हो जाता है, मतलब टेन के पावर नाइनटीन हो जाएगा। ठीक है, अब डेसिमल नंबर को हमको खत्म करना है, तो आप बताइए 1.6 में कितने से मल्टीप्लाई करें कि ये 16 हो जाए, मतलब डेसिमल पॉइंट खत्म हो जाए। सीधी सी बात है, इतना तो आपको पता होगा, 10 से मल्टीप्लाई करेंगे। अब जितने से आपने नीचे मल्टीप्लाई किया उतने से आपको क्या करना पड़ता है, ऊपर भी मल्टीप्लाई करना पड़ता है। ठीक है, ये तो आपको पता ही होगा। अब ये वन इंटू टेन करेंगे, ठीक है, तो टेन होगा, बट आप ये काम ना करें। ठीक है दोस्तों, आप बस सिंपल से क्या करें, अभी लिख दें वन इंटू टेन इंटू ये हमारा टेन के पावर नाइनटीन डिवाइडेड बाई ये सिक्सटीन हो चुका है। ठीक है, मैं इसलिए कर रहा हूं ताकि जिनको स्टेप बाय स्टेप क्लियर नहीं होता है वो उनको सब कुछ क्लियर हो। अब वन इंटू टेन करेंगे तो टेन ही होगा, इतना तो आप समझ में आ चुका होगा। तो ten divided by sixteen into ten के, टेन के पावर नाइनटीन। ठीक है, अब इसको सिंप्लीफाई करिए, टू एट जा सिक्सटीन, टू फाइव जा टेन। अब इनको आप डिवाइड कर लें रफ पर, फाइव डिवाइडेड बाई एट करें तो आप पाएंगे जवाब कितना आ रहा है, आपका जवाब आएगा point six two five into ten के पावर नाइनटीन। ठीक है, अब इसी को हमको क्या करना है, थोड़ा सा और सिंप्लीफाई करना है। कैसे सिंप्लीफाई करना है, इसको डेसिमल पॉइंट को सिक्स के बाद में ले जाइए, मतलब आपको लिखना है सिक्स पॉइंट टू फाइव। अब आप इसको कैसे करोगे, ठीक है, इसमें भी कई लोगों को दिक्कत होता है, पावर कैसे बदला, तो मैं वो भी क्लियर कर देता हूं। यहां पर आपको इस पॉइंट में इधर लाना है, इसका मतलब आपको क्या करना पड़ेगा, आपको टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। और मैंने बताया जब आप ऊपर या नीचे कुछ भी कर रहे हैं मल्टीप्लाई, तो नीचे भी सेम वही प्रोसीजर आपको फॉलो करना होगा। That means कि आपको डिवाइडेड बाई टेन भी करना पड़ेगा। ठीक है, अब जैसे ये टेन से मल्टीप्लाई होगा तो ये आ जाएगा six point two five into ten के पावर नाइनटीन। अब ये टेन जो नीचे में है कुछ नहीं तो टेन के पावर वन है, और ये ऊपर जाएगा तो क्या बनेगा, टेन के पावर माइनस वन। तो क्या बना six point two five, base same है, एक प्लस एक माइनस है तो माइनस हो जाएगा। नाइनटीन में से वन माइनस करेंगे कितना आएगा, एट्टीन हो जाएगा। इस तरह से one coulomb जो होता है charge वो 6.25 इंटू टेन के पावर 18 इलेक्ट्रॉन्स कैरी करता है। ठीक है दोस्तों, आई होप कि आपको ये कैलकुलेशन वन बाय वन, जिनको भी बेसिक में प्रॉब्लम होता है, बेसिक मैथ में दिक्कत होगा, उन सबको ये बड़े आराम से कॉन्सेप्ट क्लियर हो चुका होगा कि कैसे हम कैलकुलेशन करते हैं 1 coulomb में नंबर ऑफ टोटल इलेक्ट्रॉन्स। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आया, आपको टॉपिक इजीली समझ में आया, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारे वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करने की कोशिश करें और लोगों तक शेयर करने की कोशिश करें। Thank you so much for watching this video and have a nice day.